दोस्तों, किसी व्यक्ति की अचानक मृत्यु हो जाए और दोस्तों उसकी अस्थि विसर्जन या फिर अन्य क्रिया ना हो पाए, दोस्तों ऐसे व्यक्ति के साथ क्या होता है, आइए आपको हम सुनवाते हैं विपिन बिहारी जी के मुख से।
अस्थि विसर्जन हुआ हो, ध्यान से सुनना ना, जिसका कोई क्रियाक्रम बन पाया हो तो उस व्यक्ति की गति नहीं होगी क्या? भगवान शिव कहते देवी उसके लिए एक उपाय कर दो तो उसकी गति हो जाएगी।
ठीक है।
कौन सा उपाय? बोले जो व्यक्ति जब मर जाए और अगर मरे मराए आदमी को जहां मरा हो वहां से उठा के कुछ देर के लिए बेल के वृक्ष के नीचे रख दिया जाए। ध्यान से सुन जाइए बात। अपने ते जब घर से मुर्दा उठत है और शमशान जात है तो एक जगह बीच में उतारो जात है, उतारो जात काय उतारो जात? जो ये लिखो शिव महापुराण में, वो मुर्दा को बेल के नीचे उतारो चज्जे। अगर मरे आदमी पे बेल की छायरी पड़ जाए तो भगवान शंकर कहते हम लाख काम छोड़ के वो हाथ पकड़ के वो भगवान से मिलवा है। अपन धर देत मगुआ के नीचे सो वो महादारू खोर हो जात। अपन वता पता है ना, अपन ने जहां चाहे उतार दो, अपन ने उतार दो बमूरा के नीचे, वो अगले जन्म में महालड़ंका। मुर्दा सिर्फ और सिर्फ बेल के वृक्ष के नीचे उतरना चाहिए, इसीलिए मुर्दा उतारने का विधान है। एक दूसरी कथा जा भी मिलत है मुर्दा उतारवे की, एक तो जा शास्त्र प्रमाणित है कि बेल के वृक्ष के नीचे मुर्दे को उतारना चाहिए और कहीं उतारने का विधान नहीं है। और दूसरी कथा जाय आउथे से मुर्दा उतारो जात है। गोस्वामी तुलसीदास जी को तो जानता ही हुई, जाना तो कछु कह रहा यहाँ कौन हमारे गांव के यहाँ है।
ठीक है, सही है।
गांव के लोग परेशान रहते थे उनसे, सब उनको जा कहते के जन्म लो बाप खा लो, मताई खा लो, जो दाई ने पालो खो खा लो, उसको नहीं कहते। और भजन करवे वालों की ऐसी स्थिति बनत है। आओ काहे से कछु तो तर्क वही हो भाई, नहीं भाई।
खेत में बिजू को तो जाना तो जो तुम जानत हो, वो एक ऐसो डंडा एक ऐसो, फिर वो पुराने कपड़ा पहरा दे और चनों के खेत में गड़ा दे, ने वो खुद चना खाए और न दूसरों को खान दे। अब खेत में नहीं है बिजू के, अब तो हर गांव में चार छह बिजू के ऊंचे रहने लगे। ऐसा हो नहीं सकता इतनी बड़ी पथरिया में एक दो ने हुए, पता तुम कर लियो कि ये यहाँ भी बिजू के। जिंदगी में मंदिर नहीं गए, जिंदगी में कथा कीर्तन भजन में नहीं गए, पर अगर दो चार मंदिर जे हैं तो घर के बाहर बैठे कहने लगे भज्जा हरिश्चंद्र न कर गए। अब कई भज्जा इनको विमान है, तुम ऐसी खेत भर रहो वो खो तो विमान ही है, तुम कीड़ा ही पार के मारो गारंटी कहाई तर के भर तो करत रहो, जेई तो वे बिजू के आए। अरे बिजू के खेत के काय खो अपजस लेत, और ने खुद खाए खेत खो ने औरों को खाने दे।
सही है।
कछुइन में भी रहे दो चार। आओ जिंदगी मंदिर नहीं गई, मड़िया नहीं गई, भाव भजन में नहीं गई। दो चार हमारी बहनें सोच ले मैं कि चलो री घर गृहस्थी तो लगी रहते, अपन तो सोमवार के सोमवार भजन बांध लिए, सुबह तो जा रही भजनों है, अब ये बैठी हैं बाहर है, पता है काका इरी कई भक्ता नहीं अन्य कारक आई मीरा या जा रही, वे तो पुजार नहीं आए, तो बातो पुजार नहीं आए, तुम का चुड़ैल नहीं आओ, तुम कुआओ, तुम तो जा बताओ, उसे तो तुम भक्तन भक्तन के तरह सुबह बनाई जे, मनो तुम चुड़ैलन बन हो, तो जने कौन सगोना में निबुआ मैंने की ली जाओ।
हम्म हम्म सही है,
ये तो कल से कोई हुआ ही नहीं रहा, तुम ही बच रहे अब। बस हमने दो दिन भेंट याद ही था ना, दो दिन हमने कुछ नहीं कही नहीं। अब और ने कहे ना हम आखिरी में बिल्कुल बीस और इसी चुके हैं, ध्यान रखियो।
सही बोल रहे हैं।
अब तो हम तो नए के गरीब यहाँ है कि हमको नहीं आओ, हम क्या करें इतने बड़े पंडाल में। कभी किसी की निंदा मत किया करो, मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है। तो गोस्वामी तुलसीदास जी को सब अभागा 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 कहते और
सही है।
गांव के लोगों ने गांव से निकाल दिया, गांव के बाहर रहते। वही गांव में एक लड़का की भाई शादी और पांचवें दिन वो लड़का मर गया।
हम्म हम्म
अब गांव भर के की अर्थी बना के जा रहे। पहले नियम है तो अपने थे कि अर्थी के पीछे पीछे पत्नी शमशान तक जाती और जाके सती हो जाती। सती प्रथा थी अपने थे। आप और उन्हें पढ़ो हुई है, या सती प्रथा राजा राम मोहन राय ने बंद करी।
हम्म
राजा राम मोहन राय की बंद करी भई प्रथा।
सही है।
अरे सब जा रहे थे, पीछे पीछे जब महिला भी निकल जा रही थी, पांच दिन ब्याह को भाई थे, सती हो वे जा रही थी। तुलसीदास जी ठाड़े थे अपनी झोपड़िया के बाहर। अब उन्हें सोची कि हम तो मरवे जा ही रहे, और गली में मिल गए ब्राह्मण तो पांव पल रहे, उन्हें परे पांव। तुलसीदास जी बोले अखंड सौभाग्यवती भव। गांव के बोले ऐसे यार एक अपन पगला के कैसा पगला है यारों को घर बारो धरो अर्थी पे। अब्बा पांव पर रही जो करो अखंड सौभाग्यवती भव। गांव के बोले के महापगला।
ठीक है,
तुलसीदास जी बोले कि अब राम जी ने कराई गई राम जी की इच्छा से। बोले तुम झूठे और तुम्हारे राम जी झूठे। तो तुलसीदास जी रोन लगे, बोले भैया तेरे गांव भर ने हमें झूठो कई पगला कई पाखंडी ढोंगी कई हम से गए, पर हमारे राम को झूठो ने कहो, हमारे राम झूठे नहीं।
हम्म
गांव के बोले हैं, बोले नहीं। तो बोले को प्रमाण दो। बोले तो एक काम करो,
सही है,
ये मुर्दा को नीचे धर दे। सो नीचे धर दो।
हम्म
तुलसीदास जी तो बैठ गए और सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय सीताराम।
सही
तनक देर कीर्तन भौरे मुर्दा संग गान लगो सीताराम जय सीताराम। अब तो जे को गा रहा हो वो मरे से खराब कहाओ सीताराम जय सीताराम। बताओ तो मुर्दा गान लगो तुम नहीं गा रहे तो मरे से खराब ने कहा सीताराम जय। वो मुर्दा हिलन डोलन लगो, जे की थप्पड़ी ने बज रही हो समझ लियो मारे या गाओ सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय।
ठीक है, सही, हम्म हम्म
अगल बगल में देख ले रे को नहीं गा रहा, फिर अपन की ऊंची व्यवस्था कर भी कथा के बाद। सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय पार्वती शिव सीताराम, पार्वती शिव। तुम सोई बजाओ आज।
सही है,
सीताराम जय सीताराम, गौरी शंकर सीताराम, गौरी
गौरी शंकर सीताराम,
गौरी शंकर सीताराम,
गौरी शंकर सीताराम,
पार्वती शिव सीताराम,
पार्वती शिव सीताराम,
पार्वती शिव सीताराम।
पार्वती शिव सीताराम।
मुर्दा उठ करके खड़ा हो गया और लोगों ने कहा तुलसी न तुम झूठे न तुम्हारे राम झूठे। कहते हैं तब से भी ऐसा लेख मिलता है कि तब से बीच में मुर्दा उतरने लगा, क्योंकि तुलसी ने बीच में मुर्दे को जमीन पे रखवा दिया था। पर शास्त्र मत दोनों हैं। बेल के वृक्ष के नीचे से अगर मुर्दा निकल जाए तो भगवान के धाम को जाता है। बेल में ऐसी क्या खासियत है? तो भगवान शिव ने ऐसे बनारस को बसाया और भगवान शंकर पांच मंत्र प्रकट करने वाले हैं।